Welcome to WAP Institution, an international brand of software engineering education.
Hello students, ये c लैंग्वेज का चैप्टर 32 है। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर हिट कीजिए और एक बार वैप इंस्टीट्यूट की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कीजिए ताकि वैप इंस्टीट्यूशन की ऑनलाइन software engineering classes के बारे में आप सारी जानकारी को प्राप्त कर सको। इस वीडियो में हम switch statement के बारे में जानेंगे। जिस तरह से कंडीशन पास करने के लिए आप इफ का इस्तेमाल करते हो, वैसे ही आप स्विच के माध्यम से भी कंडीशन पास कर पाओगे। थोड़ा सा सिंटेक्स चेंज हो जाएगा, देखिए कैसे इस्तेमाल करेंगे। पहले एक बेसिक सा प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद हम एक कॉमन सा प्रोग्राम बनाएंगे जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चन सॉल्व करने में आपकी मदद करेगा। मैंने एक्स वेरिएबल बनाया जिसमें 10 नाम का इंटीजर डेटा रखा। सपोज कीजिए आपको एक्स पे कंडीशन चेक करना है तो आप इस तरह से switch statement का इस्तेमाल करेंगे। सिंटेक्स को याद कर लीजिए, राइट करेंगे स्विच, पैरेंथेसिस का चित्र देंगे और ये कर्ली ब्रैकेट के अंदर कोडिंग करेंगे जिस पे कंडीशन पास करना है। जैसे x पे कंडीशन पास करना है तो यहाँ पे राइट कर देंगे x। अब जिस तरह से आप चेक करते हो इफ़ में कि क्या x 2 के बराबर है, 3 के बराबर है, उस तरह से यहाँ कैसे चेक करेंगे स्विच के अंदर, वो समझिए। यहाँ पे केस कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे और जो भी डेटा चेक करना है वो आप राइट करो। जैसे मैंने राइट कर दिया 12, इसका सिंपल सा मतलब है कि क्या x में जो वैल्यू है क्या वो 12 के बराबर है। अगर 12 के बराबर होगा तो क्या होना चाहिए उसकी कोडिंग यहाँ करेंगे, समझ गए। रिजल्ट के रूप में टेस्टिंग पर्पस के लिए प्रिंटफ के अंदर ऐसे राइट कर दीजिए वैल्यू ऑफ x is 12, इसको सेपरेट कीजिए सेमी कॉलन से। तो ये पहला कंडीशन था। अगला कंडीशन चेक करना है, मान लीजिए आपने 12 चेक कर लिया कि x में 12 होगा तो ये आएगा, तो ये पहला कंडीशन था। वैसे ही अगला कंडीशन अगर आपको देना है तो ब्रेक कीवर्ड के माध्यम से इस कंडीशन को सेपरेट करेंगे ऐसे। जब तक आप ब्रेक नहीं दोगे तब तक अगला कंडीशन आप शुरू नहीं कर सकते हो। फिर से अगला कंडीशन शुरू करने के लिए केस कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे और चेक कर लीजिए कि क्या x में 14 है। अगर x में 14 होगा तो उस केस में क्या रिजल्ट आना चाहिए, उसकी कोडिंग आप यहाँ पे इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर करोगे। वैसे ही फिर से अगला कंडीशन डिफाइन करना है तो फिर से वापस ब्रेक कीवर्ड का इस्तेमाल करके इस कंडीशन को सेपरेट करेंगे। फिर से केस कीवर्ड का इस्तेमाल कीजिए और डिफाइन कर दीजिए 16, यानी x में 16 होगा तो उस केस में क्या होना चाहिए। जो भी मैसेज आप देना चाहते हो वो आप प्रिंटफ के अंदर इस तरह से डिफाइन कर दो। मैंने डिफाइन किया the value of x is 16। तो तीन अलग अलग प्रकार के कंडीशन हमने डिफाइन कर दिए कि x में 12 होगा तो ये आएगा, 14 होगा तो ये आएगा, 16 होगा तो ये आएगा। अब जिस तरह से आप एल्स में उल्टा डिफाइन करते हो इफ़ का, वैसे ही इन तीनों का उल्टा अगर आपको डिफाइन करना है तो जो तीसरा केस कीवर्ड हो उसको ब्रेक के माध्यम से आप सेपरेट कर दो और यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट कीवर्ड का इस्तेमाल करो। देखिए गौर से, डिफ़ॉल्ट के बाद डायरेक्ट कॉलन का सिंबल देंगे और कर्ली ब्रैकेट के अंदर कुछ भी मैसेज देंगे, जैसे मैंने डिफाइन कर दिया डेटा नॉट फाउंड। तो कहने का मतलब है 12 होगा तो रिजल्ट आएगा, 14 होगा तो आएगा, 16 होगा तो आएगा, लेकिन इन तीनों के अलावा अगर कुछ भी हुआ एक्स में तो उस केस में मैसेज आ जाएगा डेटा नॉट फाउंड। रन करके जरा टेस्ट कीजिए, देखिए क्या मैसेज आया, डेटा नॉट फाउंड, क्योंकि एक्स में क्या है 10 और 10 ना ही 12 से मैच करेगा, ना 14 से मैच करेगा और ना ही 16 से। ओके, हाँ, अगर मैं यहाँ पे राइट कर दूँ 12 तो ये ट्रू होगा, उस केस में ये कोड एग्जीक्यूट करेगा। रन करके चेक कीजिए, देखिए मैसेज आया वैल्यू ऑफ एक्स इज 12। वैसे ही अगर मैं यहाँ पे डिफाइन कर दूँ 14 तो कौन सा कंडीशन ट्रू होगा ये, तो उस केस में 14 वाला रिजल्ट आपको ऐसे दिख जाएगा। तो ये चीज़ समझ गए, जितना बार कंडीशन पास करना है उतना बार केस कीवर्ड का इस्तेमाल करेंगे और सभी कंडीशन के बाद ब्रेक के माध्यम से उसे सेपरेट ज़रूर करेंगे। ये पहला कंडीशन था इसलिए हमने ब्रेक से सेपरेट किया, दूसरा कंडीशन था तो इसे भी ब्रेक से सेपरेट करेंगे, तीसरे को भी ब्रेक से सेपरेट करेंगे, लेकिन जो डिफ़ॉल्ट होगा उसे ब्रेक से सेपरेट नहीं करेंगे। याद रखिए आपके switch statement के अंदर डिफ़ॉल्ट सबसे लास्ट में होगा इस प्रकार से। अब एक प्रोग्राम बनाते हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आपको काम देगा। एक वेरिएबल मैंने डिक्लेयर कर दिया एक्स के नाम से। जरा यूजर को मैसेज दे दीजिए, जैसे मैंने मैसेज दे दिया यूजर को चूज ऑपरेशंस। तो अगर आप इसे रन करोगे तो ऐसा दिखा। मैं चाहता हूं कि जब वन टाइप किया जाए तो एडिशन का एक सेपरेट फंक्शन हो जो कॉल हो जाए, टू टाइप किया जाए तो सब्ट्रैक्शन का एक सेपरेट फंक्शन हो जो कॉल हो जाए। ये कैसे होगा? सबसे पहले तो हमारे पास यूजर डिफाइंड फंक्शन होना चाहिए, जैसे मैंने एडिशन के नाम से बनाया। फिर उसके बाद एक सब्ट्रैक्शन का फंक्शन होना चाहिए जिसका डेफिनेशन मैंने अभी किया। अभी मैं इसे खाली रख रहा हूँ, अभी थोड़ी देर में मैं इसके अंदर कोड करूँगा। फिर इसके बाद मैंने मल्टीप्लिकेशन नाम का एक यूजर डिफाइंड फंक्शन बनाया और फिर इसके बाद डिवीजन के नाम का मैं एक यूजर डिफाइंड फंक्शन बनाता हूँ। अब यहाँ पे हम कंडीशन पास करेंगे कि अगर यूजर ने वन टाइप किया तो ये फंक्शन कॉल हो, टू टाइप किया तो ये, थ्री टाइप किया तो ये। तो यहाँ पे आप स्कैनएफ का इस्तेमाल करेंगे और परसेंट डी का इस्तेमाल कीजिए। इसे आप एक्स वाले वेरिएबल में रखोगे, इसीलिए मैंने डिफाइन कर दिया एड्रेस ऑफ एक्स।
अब आप कंडीशन चेक करो, यहाँ पे कंडीशन आपको एक्स पे पास करना है, इसीलिए स्विच को शुरू कीजिए। केस कीवर्ड का इस्तेमाल कीजिए, चेक कीजिए कि क्या एक्स में वन आया। अगर एक्स में वन आएगा तो उस केस में हम एडिशन वाले फंक्शन को ऐसे कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो ये पहला कंडीशन था। इसके बाद ब्रेक से इसे सेपरेट कीजिए। अगला कंडीशन, अगर यूजर ने टू टाइप किया यानी कि एक्स में टू गया तो उस केस में सब्ट्रैक्शन वाला फंक्शन कॉल हो जाएगा। फिर इसे सेपरेट कीजिए ब्रेक कीवर्ड के माध्यम से। फिर इसके बाद डिफाइन कीजिए कि अगर यूजर ने थ्री टाइप किया तो उस केस में मल्टीप्लिकेशन वाला जो फंक्शन होगा वो कॉल हो जाएगा। इसे भी सेपरेट कीजिए ब्रेक कीवर्ड के माध्यम से और यहाँ डिफाइन कर दीजिए कि अगर यूजर ने फोर टाइप किया तो उस केस में डिवीजन वाला जो फंक्शन होगा वो कॉल हो जाएगा। तो वन टू थ्री फोर यही चार ऑप्शन के लिए डिफाइन करना था, लेकिन वन टू थ्री फोर के अलावा अगर यूजर कुछ टाइप कर देगा डिफ़ॉल्ट के अंदर पास करेंगे और मैसेज के रूप में प्रेजेंट कर देता हूँ इनवैलिड इनपुट। ओके, समझ गए। अब एडिशन के अंदर एडिशन का कोड कीजिए, सब्ट्रैक्शन के अंदर सब्ट्रैक्शन का कोड कीजिए। जैसे मैं एडिशन के अंदर आता हूँ और दो वेरिएबल या तीन वेरिएबल ऐसे डिक्लेयर कर लेता हूँ, जैसे मैंने एक्स वाई जेड के नाम से वेरिएबल डिक्लेयर किया। प्रिंटफ का इस्तेमाल कीजिए, बैक स्लैश एन का इस्तेमाल कीजिए। जो फर्स्ट नंबर इनपुट किया जाएगा उसे आपको एक्स में रखना है, इसीलिए यहाँ पे एड्रेस ऑफ एक्स को डिफाइन कर दीजिए। तो पहला नंबर तो आपको ऐसे मिल जाएगा। फिर इसके बाद अगला नंबर प्राप्त कीजिए, यूजर को मैसेज दे दीजिए एंटर सेकेंड नंबर और इसे वाई में रख दीजिए। तो दोनों वेरिएबल में अलग अलग डेटा मिल जाएगा आपको। यहाँ डिफाइन कर दीजिए एक्स प्लस वाई और फिर इसके बाद प्रिंटफ का इस्तेमाल करेंगे और मैसेज देंगे your answer is percent D, क्योंकि परसेंट डी की जगह जेड का वैल्यू आएगा। तो ये तो एडिशन का हो गया। उसी तरह से सब्ट्रैक्शन का कैसे करेंगे, सेम कोड चलेगा, इसीलिए कॉपी पेस्ट कीजिए। बस यहाँ पे माइनस का सिंबल दे दीजिए। मल्टीप्लिकेशन के लिए कीजिए, सेम कोड चलेगा, बस यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का सिंबल दीजिए। फिर उसके बाद डिवीजन के लिए डिफाइन कीजिए, सेम कोड चलेगा, बस यहाँ पे डिवीजन का सिंबल दे दीजिए। ज़रा टेस्ट कीजिए, मैंने प्रोग्राम को रन किया, वन टाइप करता हूँ, देखिए फर्स्ट नंबर मांगा गया ten, second number twenty, result देखिए क्या आया थर्टी, ट्वेंटी और टेन ऐड हो जाएगा क्योंकि हमने एडिशन फंक्शन को कॉल किया था। फिर इसके बाद वापस प्रोग्राम रन कीजिए, अगर मैंने टू टाइप कर दिया तो सब्सट्रैक्शन फंक्शन कॉल होगा। अब फर्स्ट नंबर मैंने दिया ट्वेंटी, सेकेंड नंबर टेन, देखिए माइनस होने के बाद रिजल्ट आया टेन। वापस रन कीजिए, मैं थ्री को चूज़ करता हूँ, मल्टीप्लिकेशन ऑन हो क्या होगा, मैंने ट्वेंटी और ट्वेंटी डिफाइन किया। फिर इसके बाद फोर डिवीजन मोड ऑन हो गया होगा, मैंने ट्वेल्व टाइप किया, फिर मैं सिक्स टाइप करता हूँ, देखिए आंसर आ गया टू। लेकिन अगर आप वन टू थ्री फोर के अलावा कुछ और टाइप करोगे, जैसे मैंने फाइव टाइप किया, तो मैसेज आ जाएगा इनवैलिड इनपुट।
अगर इस कोडिंग की फ़ाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाओगे। वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल सब्सक्राइब अब तक आपने नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए और WAP Institute डॉट कॉम पर ज़रूर विजिट कीजिए। WAP Institute के वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।